कि नमस्कार आप देख रहे हैं जिन टीवी उत्राखंड और मैं हूँ आपके साथ भानो देख चित सबसे पहने नजर हैडलाइन्स पर परदेश में जनमाश्कमी की धून हरिद्वार के क्रिश्ट मंदर में भवी आयूजन सीम धामी ने पितौरा गड़ के समारों में की शरकत बीजेपी नेताओं कारकरताओं से किया समवाद निर्दली विदाय के उमेज कुमार के बयान पर गर्माई सियासत पांसो करोड में सरकार गिराने की साजिस का आरूब भाजपा ने मांगा सबूत उठाई जांच की माँ निकाय चुनाब की तैयारियां तेज कॉंग्रेस नेता जूती रोतेला का भयान टिक्टों में महिलाओं को मिले प्रात्मिक्ता पदिसाद्यक्ष दे करूंगी अपी राम नगर में वाहन के कैविन में शव मिलने से संसनी मौके पर पोची पुलिस पर जनों ने जताई हक्तिया क्या श्रंग का मामले फिज्जियां शुरूब पर देश के दश जनों में भारी बारिस का अलाइट देहरादून में जमाजम बरसात के आसार उधम सिंग नगर और हरिद्वार में हलकी और से मद्यम वरसा का अनुमान बदीनात राश्टी राजमार्ग मलवा गिरने से बादे खवर रिस्तार से सूबे के मुख्यमंत्री पुसकर सिंग धामी ने पिथोरा गड़ वे पहुंचे और गंगोली हाट में स्रीक्रश्ण जन्मा स्ष्टमी महुसब दोजार चोविस का समापन समहरू हुआ जिसमें सीम धामी ने शिरकत की साथी कार्यकरम को संबोधित भी क झाल पूरदेश के साथ ही देव भूमी उत्तरा खंड में भी करश्ण जन्मा स्ष्टमी का परवपारंपरिक उत्सा के साथ मनाया जा रहा है सभी मंद्रों में आकर्शक साथ सज्ज्य की गई और साथ ही मंद्रों में रंग ब्रंगी लाइटें लगाई गई हैं राजञानी दहरादूल में सब्वी मंद्रों में करश्ट जन्मा गई परवपर्वथ से पूजारिशना कर контрол लोगों ने वरत रखा है वो उसके बाद इस अपना वरत खोले जाए सर्कफ़्ष्णा कस्तूर इतना कम लादब दे वक्सास्तना कस्तूर ना साथ बेगार भुरुपरु नियुकर दे एंगार। बगवान किस्क्ता दो कर दो आपर इंसे पारी विटाय भुटी। जन्वाश्टमी पर्व के सुभवसर पर सुमवार को खेती खान के प्रसिद्ध गुपतिश्वर महदे मंदिर बाजगाउं में जन्वाश्टमी मेले का सुभारंब मुख अधथी पार्टी बिलोग परमुख सुमन लता और विशिष्ट अधथी शितरPशसद से कवता देव और जिलाPशसद से विजयसिंग बोहा दोारा किया गया बिलॉक प्रमुक सुमन लताद्वारा मंदर में टीन शेड निर्मार के लिए डेड़ लाख रुपे देने की घोशना की गई तो वहीं शेब मंदर के मठाधीस मेहंत जगदीश और महराज के दिशान रदेश में छेतर की मातर शक्ति और बच्चों द्वारा भव्य कलश यात्रा निकाली गई पूर्मुक मंतरी हरीश रावत को लेकर कभी उनके करीवी रहे और वरतमान में भाजपा सरकार में कैविनिट मंतरी सुबो दुनियान ने कटाक्ष किया है उन्होंने का कि हरीश रावत को अवराजनीती से सन्यास लेकर वान प्रस्थ की और चला जाना चाहिए उम्र के लिहाज से उनके दिमाग पर भी अब असर होने लगा है आज उत्राखंड में हरीश रावत एक चलती फिरती जूट की मशीन मातर बन कर रह गए है दस्वर उन्होंने ये कटाक्ष हरीश रावत के उस बयान पर किया जिसमें उन्होंने का कि विजवाग उनके साथ ही अगर उनकी सरकार ना गिराते तो गैर सेंड अब तक राज जी की पूर्ट कालिक राजधानी घुसित हो चुकी होती कि अगर अगर जी के बयान के बारे मुझे भी जयन का ने की बड़ा अश्चरे होगा जैसा बरिष्ठ नेता इस तरह की बाते करें अन्हें हम लोगों को उन्हें ने दोती बताया लेकिन यहीं बताया कि यह लोगों के छोड़ने के एक साल बात तक वह राजी की मुंक्ती अगर को नहीं उन्हें पर फैस्टा लिया जेके अरीत राबजी के बयानों में उनकी धल्ती उम्र का असद साफ दिखाई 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 जिस तरह से इस उमर में कहीं ने कहीं दिमागी दिवालिया पर नुगा निकल गिया और अगर मैं बोलू तो उत्तराखंद में जूट बोलने के चलती फिरती मसीद और इसी जूट बोलने के अध़त ने उनको तो गत्मे लाया और आने काम किया उत्तराखंद के अंदर कॉंग्रेस को अगर किसी नहीं जमीन के नीचे लियाने काम किया तो वक्यवल हरी सामत ने मैं उनको आफ़्ुर सलाह दे रहा हूं पर माहस से शुरू हो रही डोर टू डोर रासन योजना की तहत राशन नहीं लेने काने ने लिया है सुमवार को विकास नगर में जोंसार बावर सरकारी सस्ता गल्ला एस्सेशन के कारकानी की संपन्न हुई बैठक में साथ राशन गोदामों में से जुड़े राशन डीलर तक का राशन भाड़ा लावांज भुकतार नहीं करता तब तक राशन डीलर डूर टू डूर राशन अपनी दुकान पोतारने में समर्थ हैं कि दो जार एकी सब्सक्राइब कर दोजार एक पाइस में कोबिक टैरिम्यान डाशन भुकतार ने गिए पाइस में कई वाद जिए पाइस करा दिया लेकिन कोई को भाड़ा सरकार से पैसा कि दिया जार रहा है उत्रागंड में इंदनों केदानाधम मैं सोना चुरी के मामले को लेकर सकत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच बयानवाजी का दोर्द लगातार जारी है एक और जहां विपक्ष के नेता दो सुटाइस किलो सोना चूरी का आरोप लगा रहे हैं तो वहीं सत्ता पक्ष की और से इसको लेकर सफाई भी दी जा रही है प्रदेश के परेटर ने धरमस्ति पाल महराज ने कहा कि जव दान दाता ने 23 किलो सोना दान दिया किया है तो 28 किलो सोना चूरी का मामला कैसे बनता है उन्होंने कहा कि 23 किलो सोने का हमारे पास परची है उन्होंने ये भी कहा कि मामले की जानकर यहोने के बाद मैंने मंडला एक तो गड़वाल मंडल से इसकी जांच करवाई जांच रिपूर्ट सासन के पास है और जैसे ही ये हमारे पास आएगी हम इसे सावजिनिक कर देंगे कि दान दाता जो थे उन्होंने 23 किलो सोना दिया उसकी पर्ची कटी हुई है 30 किलो जब सोना दान में दिया गया तो 228 किलो कैसे चोरी हो गया आप यही बताइए मुझे तो इस पर भ्रांती है उस ब्रांती का में निराकरण कर दिया है मैं ने उसी समय तमिश्टर कड़वाल से जाज कराई थी चाज की इरपूट आने वाली यह शाषन में गई है शाषन हमें भीजद का जाज के इरपूट आपके आपके आंके हम साल जलिक कर दो जिस तरहार अनर्गल बयान बाजी सAKPAL महराज कर रहा है, मैं सकPAL महराज से कुछना चाथी हूँ कि कि इस बात के धर्मस्वार पर्याटन मनत्री हैं न आपको आपधा की चिन्ता रहती है, न आपको चागां व्यवस्ताओं की चिन्ता रहती है और न कभी आपने सरकों की सुद्ली जितने विभाग आपके पास है आपने जस्टिस किसी के साथ नहीं किया आज के दारनाथ सोना चोरी मामले में आप कहने हैं कि 23 किलो दान दाता ने दिया और 228 किलो का आरोप लगाया जा रहा है तो माननी मंत्री महोदे इस बात को भी आज अर्सा बीद गया है आरोपों की जड़ी लगते वे भी और आज आप निकल कर आए हैं सफाई में बचाओं में तो कहीं न कहीं वो जो सारे बयान है 228 किलो सोना दान देने वाले वो हमारे द्वारा कॉंग्रेस के नेताओं द्वारे नहीं दिये गए थे वो बीके टीसी के अध्रक्ष के बयान है मुक्यमंति पुसकर सिंग धामी के दिसान देश पर उत्तराखंड में अलागला शित्र में प्रिसासन द्वारा अतकरमण मुक्त करवाने की कारवाई गत्वान है इसी कड़ी में राम नगर मंडी समीती के बाहर 35 से ज्यादा लोगों ने अवे तरीके से अतकरमण किया हुआ है जिन को प्रिसासन द्वारा पूर में नोटिस भी दिये गए थे वहीं आप प्रिसासन की संयुक्त टीम द्वारा इन 35 से ज्यादा घरों को हटाने को लेकर मुनादी की कारवाई की गई जानकारी देते हुए राम नगर तैसिलदार कुल्दी पांडे ने वताय कि राम नगर मंडी समीती के बाहर पीड़ुडी से लगते हुए शित्र में लंबे समय से अथक्रम्ट चला हुआ आ रहा है उन्होंने का कि सम्मन्द में पीड़ुडी द्वारा भी जुलाई में इन अथक्रम्ट कारियों को नोटिस दिये गए थे जिनकी समय अफ़दी 30 जुलाई को पूर हो गई थी कि जुलाई में 5 जुलाई के असपास पीड़ुडी के द्वारा करन नोटिस दिया थे पांदिंग का समय दिए गया दो फले जईले को पूरा हुआ था और इंको रत्रक्रम्ट सुमहम हटाने तो नोटिस दिये गह थे पन्तु किसी के दोरा हटाया गया किसी के दोरा नहीं हटाया गया आज नामित करने तो अनुरोत किया जिसकर में ऑग विस्तित आदिश पारित किया गया जुलाई में 9 जुलाई के असपास PDF के दोरा नोटीस दिया गया है तो जोटल के स्टृक्चरर बइसे ही है तोटल पैति स्टॉक्चर ज sulla P प्रश्टाइब लगाई जाने और में श्रेट नामित करने तो अजिस आपको अनुरोथ किया गया तो पर अब्स रूप से अथिकमा कर मकान बनाने वाले लोगों के खिलाप परसाशन द्वारा संबार्व से अभियान चलाना शुरू कर दिया गया तो नहीं बताए कि मंदी स अब्स बाद आज बीज जुलाई में सभी अतिकमा कारियों को अपना अठाने के लिए और उन्हें बताया कि सभी मजिश्टे टीड़ डी तर राजिस विवाद के साथी पुलिस परसाशन की सभी टीम ने मौके पर पहुंच कर मोगे बताए अपना अठीकमा कारी जों को त अठीकमा मौनादी के बाद नहीं हटाया तो उसके बाद मंगल बाद से परसाशन को रहा यहां से अठीकमा अठाने की कारवाई की जाएगी राम नगत्ति राजियों अग्वाल के साथ कैमरेमें बन के अरोड़ा जन पीवी ब्रेक के बाद आपको स्वागत है आगे बढ़ते हैं उत्तराखन महला आयोग के अद्रिक्ष कुस्म कंडवाल ने रुद्धपुर में रे पैवो महत्या की शिकार हुई महला नर्स के परजनों से मुलाकात कर नियाय का भरूसा दिलाया आयोग ने रुद्धपुर के ग्राम मलसी में मौलवी द्वारा दुसकर्ण पीडित बच्चियों के परजनों से मुलाकात कर आरूपी मौलवी को सक्षजा दिलाने का आस्वासन दिया बेटी की अभी जिस तरह से उसकी हत्या हुई है तो उसके लेके मैं सासन पर सासन के साथ बैठी थी और वह सारी चीजें निकल के आई हैं कि वास्तम में उसके साथ क्या हुआ तो लेकिन ये फिर से पुन्रावर्ती नहों हम सब लोगों को इसमें जाकरोख होना पड़ेगा और इसे देखना पड़ेगा कि इस तरह से पुलिस अपना काम करती है हम भी आयोग अपना काम करता है लेकिन महिलाओं को सुरक्षा के लेकर कहीं भी आयोग इस तरह से कहीं भी धील होती है तो आयोग उसमें तुरंद सग्यान लेता है चाहिए कोई भी हो सासन कोई भी हो उसमें और खुद सरकार इसमें संबेदन सीले महिलाओं को लेके और दूसरा मैं जो यह कहती हूं कि अभी जो हमारे पास अभी एक मौलवी वाला आया कि मदरसे में जो चोटी- तक तो वो किसी भी समाज के हों वो सहन करने लायक नहीं उन्हें कठोड से कठोड सजा मिलनी चाहिए उत्राखन लक्सर शेतर के ग्राम टांडा महतूली में मन्रीगा की तहत सड़क निर्मार कार्यों में ग्राम प्रधान का फज़ी वारा सामने आया है जिसमें ग्रामीडों ने उच्छ अधकारी और लक्सर ब्लॉक प्रमुक डॉक्टर हर्सकुमार दौलत से इसकी शिकायत की जिसमें ग्रामीडों की सूचना पर ब्लॉक प्रमुक डॉक्टर हर्सकुमार दौलत ने आज इस्तले निर्क्शन किया और ग्राम प्रधान द्वारा जिन 83 मजदूरों को सड़क निर्मार कारे में दिखाया गया है उनमें से एक भी मजदूर मोके पर नहीं पाया गया जिसके बाद ब्लॉक प्रमुक डॉक्टर हर्स कुमार ने आलादकारियों को इस से अवगत करवाया और इस फर्जीवारे की ततकाल जाज कराने के आदिश दिये आज हम लोग जिस परकार जहा हम लोग इस लोकेशन पर खड़ेंटी के खेट से पिन की खेट की और सब मोसम सड़क का निर्मान किया जा रहा है यह हमारे संबंदित सभी ग्राम वासी हमारे साथ उपस्तित है उसके साथ साथ अभी हमने जब द्रादल पर देखा आज उन्होंने इस आप विज्वल में ले सकते आप इसे इसमें आज इनोंने आज 22 मजदूर आप दिखाए है जो यह हैं जो आप पर जाके देख सकते है लेकिन उसमें 22 मजदूर दिखाए है इन सभी का कहना है सुबे से या तीन चार दिन से अभी आज तक कोई मजदूर यहां पर नहीं लेगा देखिए गावलों के जो रोज शीकायत हो रही थी तो शीकायत अधिकारी तो को सुननी पा रहता है हमारे जो पर्मुक साहब है ल लेकिन यहां कोई भी मजदूर नहीं है पर्धान को मोगे बुलाएगा तो पर्धान यहां से बिना जवाब देओ और पीछे से पीछे ही लोड़ गया यानिकि भागने वाले शीचिति पर्धान की हो गई है क्योंकि जवाब नहीं दे पाया और यहां पे जितना भी कारिय करे जा रहा हूँ सब नमबर दो में है उत्राघंड में बढ़ती हुए हत्ते और वलातकार की घटनाओ पर एमाई एम के प्रधेस अद्यक्ष की नितत्त मेरुकी में केंडल मार्च निकाला गया इस दोरान उत्राघंड सरकार के नाम एक ग्यापन भी दिया गया एमाई एम के प्रधेस अद्यक्ष डॉक्टर नियर काजमी ने कहा कि प्रधेस में अब अपरादों कबूल वाला है और सरकार को इन घटनाओं पर अंकुछ लगाना चाहिए इस मांग कुले कर सांतिपूर केंडल मार्च निकाला गया उसकी CBI जाच की जाए उसकी CBCID जाच हो और जाच होने के बाद जो उसके असली हक्तार है उस असली मुझरिम है उनको सलाखों के पीछे बेजा जाए और महिलाओं की इज़त और उनकी आबरू की उनकी सुरक्षा की माने मुख्यमंत्री जी गैरेंटी दे और जिनके साथ यह जगन में अपराग किया हुआ है उनके परिवार को सरकारी नौकरी में जगा दे और उनके परिवार को आर्थिक साहता उत्राखंट सरकार दे और केंद सरकार दे किसी डिमान के साथ हम लोग ये कैंडल मार लेकर यहां कगाए हैं और हमने माने मुख्यमंत्री जी को खानपूर से निर्दली विदायक उमिस कुमार सुर्मा ने सदन में बयान दे का सियासी हलकों में गर्माहट पैदा कर दी। में प्रदिस प्रवक्ता गर्मादासोनी ने कहा कि सरकार को गराने की साज़िश चल रही है और इंटेलिजेंस को पता नहीं है कि कहां यह एक गैर जम्मिदारा बयान इसको बताया यह जो मामला है अगर ऐसा कोई है उनके बाद साक्षे है तो वो सबूत दें किसी की हिम्मत नहीं है हम इस समय चैलिश मेंबर से सदन में भारती जनता पार्टी के और जिनका नित्रत तो मानिय पुसकर सिंधामी जी कर रहे है तो इस तरह का स्टेटमेंट उरो ने दिया है तो क्यों दिया है कैसे दिया है क्या उनको कोई भनक लगी है क्या उनके पास को इस परकार की सबूत है तो आप लोगं को पता है और मैं यह भी कहना चाहूंगा विशेश कर कि आप लोग उनी से पुछ लिजेगा कि कौन ऐसा कत्तो है कि जो सरकार गिराने की कोशिश कर रहा है दिखें एक निर्दलिय विधायक ने गहर सेन में सत्र के दौरान सदन में खड़े होकर एक आरोप लगाया जो कि बहुती अटपटा अजीबो गरीब समवेदन हीन और गहर जिम्मधारा ना बयान दिखाई पड़ता है सबसे बड़ी बात ये कि सरकार धामी जी की गिर रही है और दर्द जो है एक निर्दलिय विधायक को उठ रहा है दूसरी बात ये कि सरकार जिसके पास तमाम खुफिया एजिंसी होती है उनको सरकार गिरने की सुखबुगाहट नहीं मिल रही है एक मिर्दिरी विधायक के पास इतने इंतिजामात हैं कि उनको पता चल रहा है कि 500 करोड के involvement से सरकार गिर रही है तीसरी बात ये कि कहीं न कहीं एक गंभीर आरोप उन्होंने भाजपा के विधायकों पर लगा दिया और सीधे सीधे उमेश कुमार का आरोप तो भाजपा विधायकों के लिए है कि 500 करोड का उपयोग करके कोई भी विधायकों को यहां खरीज फरोग सकता है तो वहीं जन्माश्टमी की धूम प्रदेश भर में देखने को मिल रही है हर मंदर को आज सजाया गया है और जन्माश्टमी पर प्रदेश भर में उत्सा देखा जा रहा है पुलिस लाइन देरहदून में करशन जन्माश्टमी के अवसर पर रंगा रंग कारेकरम आउज़ित हुआ जिसमें गायक अलाकारों ने करशन भक्ती के गीत पेश किये मुक्यमंती पुसकर सिंग धामी कारेकरम में पहुचे और शिर्कत की इस दोरान सीम की पत्नी गीता धामी भी साथ में मौजूद रही उत्रागंड महला कॉंग्रेस की प्रदी सद्धिक जूती रोतियला ने निकाय चुनाव में महला कॉंग्रेस कारेकरता हुचे को प्रदी सद्धिक रूबूद रही है जोती रोतियला ने कहा के महला कॉंग्रेस की जो कारेकरता शक्रीआ हैं उनको निकाय चुनाव में टिक ए दिया जाथिए इसके लिए वो प्रदेस अध्यक्स करन महरा से अपील करेंगे हाला कि जोती रोतेला ने कहा कि पज़े सरकार निकाय चुनाब को और अधिक आगे बढ़ाना चाहती है अभी तक ओबी सी आरक्षन को लेकर इस्तिती साफ नहीं है इस मामले में विधान सवा की प्रवर समीती को रिपोर्ट तैयर करने के लिए कहा गया है गैसेंड में तीन दिवसी सत्र के दोरान विधायकों के वेतन भत्ते का विधियक पास हो गया है और विधायकों को पता भी नहीं चला इस मसले पर कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है कि कितनी वेतन में व्रद्दी की गई है और कितनी भत्तों में आला कि पूर विधायकों पूर पी सी सी चीफ रहे गड़िस गोदियाल ने कहा कि ये विधान सवाद्यक्ष को पत्त लिखेंगे और बढ़े हुए वेतन और बत्ते को नहीं लेंगे क्योंकि प्रदेश में लोग आपदा से परहिसान हैं तो वहीं इस मामले पर कॉंग्रेस बीजेपी विधायक ने भी अपनी पत्त करिया दी है मेरा उत्राखंड की सरकार से ये कहना है कि इतना गैरशेंड जाकर और सिर्फ तीन दिन का सत्र आहूत करके और इस एक उपलब्ध के साथ वापस आना कि माननी विधायक गणों का पूर विधायक गणों का मान दे बढ़ाय गया या उनकी आय बढ़ाय गई मैं समझता हूँ कि ये सरकार के लिए उचित नहीं और विपक्स के लिए उचित नहीं है पुनरस्थापन के लिए बाट जो रहे हों वहां आप लगातार हर छे महने में विधायकों का और पूर विधायकों का जिस तरह से बत्ता और वेतन बढ़ाते हैं वह कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि जैसे आप आम जंता जो बेरोज़गारी के दंश से परेशान है उसको मु कितना हमारा बढ़ा है खुद मिलाकर के सभी की बेतन बढ़ते बढ़ने मैंगाय का जमाना है अजर बढ़ भी गया तो इसमें कोई वह नहीं होना चाहिए क्यों कि भिधायक जन्परत्री उपता है जन्परत्री को जिस तरह से जिन उते खर्चे हैं सारी चीज़ों वह दे है अरब पती आदमी है तो इसलिए उनको जरुत भी नहीं है और जरुत भी नहीं पढ़ने कहिए जहां तक रहा आपदा का समय सवाल आपदा के तहें तो हमारे मुल्च के मंदीजी है हमारी सरकार में पर काम कर रहे है इसके साथ इस ब्रेटिन में फिलाल इतना ही नमशका झाल आपदा के ता बाल आपदा का समय सवाल के मंदीजी है के ता रहे है तो हमारे मुल्च के मदीजी आपदाने के ये